Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे एक फ्रूटिंग प्लांट के बारे में बात करेंगे जो कि जमुनी और ममुनी कहा जाता है। उसको जमुनी भी कहते हैं और ममुनी भी कहते हैं, जो कि जामुन से थोड़ा छोटा फ्रूटिंग करता है। जामुन थोड़ा बड़ा फ्रूटिंग करता है, लेकिन जमुनी में थोड़ी सी छोटी फ्रूटिंग होती है। तो जो जमुनी होती है उसके फ्रूट्स जामुन से थोड़े छोटे होते हैं और जो फालसा होता है, फालसे से थोड़े बड़े फ्रूट्स आते हैं इसमें। तो ये जमुनी की पत्तियाँ हैं जो कि काफ़ी बारीक और पतली होती हैं और छोटी होती हैं। तो इनसे आप पहचान कर सकते हैं कि ये जामुन का पेड़ है या जमुनी का पेड़ है। और ये जामुन का पेड़ है जिसमें पत्तियाँ काफ़ी मोटी भी होती हैं और बड़ी भी होती हैं। तो पत्तियों से ही आप पौधे की पहचान कर सकते हैं। जामुन की फ्रूटिंग गर्मियों में होती है और जमुनी की फ्रूटिंग Rainy Season में होती है। जब जामुन ख़त्म हो जाते हैं, लगभग Rainy Season आ चुका होता है, तब जमुनी में फ्रूटिंग स्टार्ट होती है। और जमुनी जामुन से ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि आपने सुना ही होगा कि जामुन को शुगर में यानी मधुमेह में खाया जाता है। उसकी गुठलियों का पाउडर भी तैयार करके दवाइयों में डाला जाता है सुखाकर। और इसी तरह से जो जमुनी होती है वो भी यही फ़ायदा करती है, लेकिन जमुनी के फ़ायदे ज़्यादा होते हैं जामुन के अकॉर्डिंग। तो आपने ज़्यादातर मार्केट में जामुन ही देखा होगा, जमुनी आपको कम दिखाई दी होगी। तो ये कहीं-कहीं होती है। तो देख ही सकते हैं आप कितने अच्छे गुच्छे में इसके फ्रूट्स आ रहे हैं और काफ़ी सारी फ्रूटिंग है हमारे प्लांट पे। तो ये हमें लास्ट टू ईयर से फ्रूटिंग दे रहा है। तो अभी ये ज़्यादा पुराना प्लांट नहीं है, ट्री नहीं है। तो जो हमारा एक पुराना पेड़ था वो हमारे घर के आंगन में लगा हुआ था और वो काफ़ी पुराना हो गया था, इसलिए उसके फ्रूट्स लगभग जामुन के ही बराबर हो गए थे। तो जितना पुराना ये पेड़ हो जाता है उतने ही इसके फ्रूट्स हेल्दी और बड़े हो जाते हैं। बिल्कुल जामुन के बराबर तो नहीं होते, लेकिन हल्के से जामुन के थोड़े से छोटे होते हैं। तो ये अभी नया है इसलिए इसमें ज़्यादा छोटी फ्रूटिंग है और जल्दी ही ये जब धीरे-धीरे पुराना होता जाएगा तब इसमें फ्रूटिंग बड़ी होती जाएगी। ये हमारे गार्डन के बिल्कुल एंड में लगा हुआ है, जहाँ पे एक तालाब है, वहीं से ही इसको पानी मिलता रहता है, वहीं से ही इसको फर्टिलाइज़र मिलता रहता है। हमें इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं होती है और बहुत अच्छी फ्रूटिंग करता है। कुछ फ्रूट्स इसके तालाब में भी गिर जाते हैं, कुछ पशु पक्षी खाते हैं, कुछ जानवर खाते हैं और बंदर भी इसके काफ़ी फ्रूट्स खाते हैं। तो सभी इसका आनंद लेते हैं और कभी-कभी हम भी यहाँ पे आके इसके फ्रूट्स का आनंद लेते हैं। तो बहुत अच्छी फ्रूटिंग है हमारे प्लांट पे और पक्षी बहुत खाते हैं इनको, अच्छे लगते हैं क्योंकि ये जब अच्छे से पक जाते हैं टेस्ट इनका बिल्कुल जामुन की तरह ही होता है और जब ये पक जाते हैं तो ये काफ़ी मीठे लगते हैं अच्छे तरह से।
तो आज हम अपने गार्डन में आए थे तो हमने सोचा क्यों ना आपको अपने प्लांट की फ्रूटिंग दिखाई जाए और काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग है हमारे पेड़ पर। और इनकी पहचान ये होती है जब ये अच्छे से पक जाते हैं कि आप इनको हाथ लगाते हैं, ये तुरंत आपके हाथ में आ जाएँगे इस तरह से। तो आपको मेहनत नहीं करनी होती, बस बस इनको छूना होता है आपको और ये आपके हाथ में आ जाते हैं। तो जो आपको तोड़ने पड़ते हैं, इसका मतलब वो फ्रूट अभी सही से नहीं पके हैं। तो इनके नीचे बस आपको हाथ लगा देना होता है, छूना होता है इनको ज़रा सा और ये आपके हाथ में आ जाते हैं। तो वही फ्रूट सही से पका हुआ होता है जो आपके हाथ में आ जाता है। तो पूरे ही प्लांट पे काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग है। और ये जो पौधे हैं, ये जो पेड़ हैं, ये हमारे सीड से ही तैयार किए हुए हैं, क्योंकि जो हमने अभी आपको पेड़ बताया जो हमारे घर के बाहर लगा हुआ था तो उसके ही जो बीज थे, सीड थे, वो यहाँ पे डाल देते थे हम गार्डन के एंड में तो उन्हीं से ही ये पौधे तैयार हुए और उन्हीं से ही बड़े हुए और अब इनमें फ्रूटिंग स्टार्ट हो गई है। तो वो पेड़ सड़क बनने की वजह से वो काटना पड़ा था, कट गया था। तो उस पर काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग हुई थी और सभी लोग उसका बहुत आनंद लेते थे, पशु, पक्षी, जानवर, बंदर, इंसान सभी उसको खाते थे। तो ये जमुनी अगर आपको कहीं दिखाई दे तो इसका सीड आप लेकर आएँ और इसको ज़रूर ग्रो कीजिए। तो देखिए ये हमारे हाथ लगते ही नीचे गिर गिर रहे हैं ज़्यादातर इनमें से फ्रूट्स और अच्छे से पक चुके हैं ये इसका मतलब। तो ये Rainy Season में आपको इसका आनंद मिलेगा। क्योंकि Rainy Season में जामुन नहीं आते हैं, जमुनी ही आती है। और जामुन से ज़्यादा फ़ायदेमंद जमुनी होती है, इसलिए अगर आपको कहीं भी इसका कोई फल दिखाई दे तो आप उसके सीड ज़रूर लेकर आएँ और अपने यहाँ पे इसको ग्रो कीजिए। ये जल्दी ही आपको तीन से चार साल में फ्रूटिंग दे देता है, क्योंकि काफ़ी जल्दी बड़ा होता है ये पेड़। तो अगर आप इसका ध्यान रखते हैं तो तो ये बहुत ही अच्छे से चलेगा और हम इसका बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखते तो आप देख ही सकते हैं कितनी अच्छी फ्रूटिंग ये हमें दे रहा है। तो इस तरह से आप कोई भी Fruiting Plant सीड से ग्रो कर सकते हैं। सीड से ग्रो किए हुए प्लांट थोड़ा देर से फ्रूटिंग स्टार्ट करते हैं, लेकिन तीन से चार साल के बाद आपको ज़रूर इसमें से फ्रूटिंग मिल जाएगी। तो कुछ नहीं करना होता आपको, सिंपली इसके जो सीड हैं वो लेके आइए और गार्डन में दबा दीजिए, जल्दी ही उनसे पौधा तैयार हो जाएगा। देखिए जिस तरह से ये नीचे गिरते रहते हैं पके हुए फ्रूट इसके, तो यहीं से ही इनमें छोटे-छोटे पौधे भी तैयार हो जाएँगे, क्योंकि बारिश का मौसम है। तो अगर हमें कहीं और इसके प्लांट ग्रो करने होंगे तो हम आसानी से कर सकते हैं। और देखिए इसकी वीडियो हमने डाली हुई है, ये हमारा पूरे गार्डन में जितने भी फूल होते हैं इसके गुड़हल के, वो सभी खा जाता है। ये बिल्कुल पसंद नहीं है हमें। इसकी वीडियो एक डाली हुई है हमने हमारे चैनल पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम आपको उसका लिंक दे देंगे, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो देखिए ये एक और पेड़ है जो कि उसी के ही बराबर में लगा हुआ है, इस पे भी काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग है।
और काफ़ी गुच्छे में फ्रूट आए हुए हैं। तो शुगर के जो मरीज़ हैं वो ज़रूर इसे खाएँ, चाहे जामुन हो, चाहे जमुनी हो, जो भी आपको मिले। आप एक दिन में कम से कम दस फ्रूट खाएँ, जो बड़ा वाला जामुन होता है वो दस फ्रूट खाएँ आप उसके, और जो छोटा है इसको आप बीस खा सकते हैं। तो जामुन आप ज़रूर खाइए, जो भी शुगर के मरीज़ हैं या मधुमेह के मरीज़ हैं वो इसको ज़रूर खाएँ, बहुत ही लाभदायक होता है ये। और जिसको नहीं भी है शुगर वो भी अगर इसको खाते हैं तो उन्हें कभी शुगर नहीं होती है, इसलिए जामुन को आप ज़रूर खाइए खाइए जब इसका सीज़न होता है तो। तो देखिए ये बिल्कुल एंड में लगे हुए हैं गार्डन के कुछ इस तरह से, और हमें काफ़ी सारी और काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग दे रहे हैं। ये एक पलाश का पेड़ है जो कि हमने एक दूसरा अपने गार्डन में, ये गार्डन में लगाया हुआ है और एक हमने अपने एंट्रेंस पे लगाया हुआ है, जिसकी वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। तो ये काफ़ी शुभ होता है पौधा, तो इसकी वीडियो आप ज़रूर देखिएगा कितनी कम से कम जगह में आप इसको ग्रो कर सकते हैं अपने घर के एंट्रेंस पे। तो ये काफ़ी अच्छा होता है लगाना। और ये वही ही जो Eureka Lemon हमने आपको दिखाया था इसकी एयरलेयरिंग करना, तो ये वही पौधा है जिस पे देखिए तब काफ़ी छोटी फ्रूटिंग थी, जबकि ज़्यादा दिन भी नहीं हुए हैं, और अब इसकी फ्रूटिंग काफ़ी बड़ी हो गई है, फ्रूट्स काफ़ी बड़े हो गए हैं इसके, आप देख ही सकते हैं। तो इसकी वीडियो भी हमने एयरलेयरिंग की भी वीडियो डाली हुई है इसकी, और केयर की भी वीडियो डाली हुई है जो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। तो ये Eureka Lemon है जो कि काफ़ी बड़ा होता है साइज़ में, और ये आपको पूरे साल फ्रूट्स देता है। पूरे साल से मतलब ये दो बार आपको फ्रूटिंग देता है पूरे साल, क्योंकि जो नींबू के पौधे होते हैं उनको छः महीने लगते हैं अपनी फ्रूटिंग को अच्छे से पक, पकाने में, तो इसीलिए ये हमें पूरे साल फ्रूटिंग देता रहता है। एक दो एक दो इसमें लेमन हमेशा ही लगे रहते हैं। तो काफ़ी अच्छा पौधा है, इसलिए आप Eureka Lemon अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। इजी टू केयर प्लांट है, कोई ज़्यादा ज़रूरी इसमें कोई फर्टिलाइज़र भी नहीं डालना पड़ता है, बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है। तो इस पर फ्रूटिंग भी हो रही है, फ्लावरिंग भी हो रही है और बड़े फ्रूट्स भी आ रहे हैं। तो वीडियो आप ज़रूर चेक करिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि ऐसी जानकारी उन्हें भी दिखाइए आप। और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और जो साइड में बेल बटन आता है उसको भी प्रेस कीजिए, क्योंकि उसी से आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलती रहेंगी। तो ये जो दूसरा प्लांट है Eureka Lemon का, ये हमने एयरलेयरिंग से ही तैयार किया था और इसको आप कटिंग से भी तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इस पर भी काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग है।
हालाँकि हमारे यहाँ बंदर काफ़ी सारे हैं, इसलिए हमें बहुत कम चीज़ें मिल पाती हैं, लेकिन जब गार्डनिंग का शौक़ है तो हमें ये सब ग्रो करना अच्छा लगता है, चाहे वो मिले और चाहे नहीं मिले। तो ये देखिए, ये हम कुछ फ्रूट्स बाहर से लेके आए हैं अपने गार्डन से, तो जो हमने अच्छे से वॉश कर लिए हैं और कितने अच्छे शाइनी लग रहे हैं। तो ये लगभग सत्तर फ्रूट हैं, सत्तर हैं, इनकी हमने गिनती की। तो काफ़ी अच्छे और मीठे फ्रूट हैं, काफ़ी अच्छे से पके हुए हैं। तो आप भी इनका आनंद लीजिए, अगर आपको कहीं दिखाई दें तो ज़रूर लेके आइए और इसको ग्रो भी कीजिए और हार्वेस्ट भी कीजिए। काफ़ी अच्छे फ्रूट हैं ये, मीठे फ्रूट हैं। तो इस तरह से हमें ये अपने फ्रूट अपने गार्डन के मिले हुए हैं, ना ही इसमें कोई केमिकल है और बिल्कुल ऑर्गेनिक है ये। तो हमारी वीडियोस अगर आपको बिल्कुल भी अच्छी लगी हो, थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। तो हमारे चैनल पर और भी Fruiting Plants की वीडियो डली हुई हैं, आप चेक कर सकते हैं। Thank you.